किसी एक संत को बड़े अपमान भरे शब्द सुनने ही पड़ते हैं कोई संतों के लिए साध्यों कोई नई बाते नहीं हैं बहुत सुनने पड़ते हैं और उसे कहीं ज़्यादा किसने अपमान भरे शब्द कहें गाली की जैसे तो शिष्यों ने गुरा माना गुरु महराज के लिए संत के लिए ऐसे शब्द प्रियोग शोगनी नहीं है प्रतिकिरिया व्यक्त करनी चाहिए शिष्यों ने तो संत ने रोका उन्हें समझाया कहा बच्चो इस व्यक्ति ने यदि मेरी देह की निंदा की है तो देह सबकी निंद नहीं ही है कोई नई बात नहीं की हम सुएम को भी देह की निंदा करनी चाहिए क्यों ये कुकर्ब सारे इसी के माध्यम से होते हैं देभाव बड़ा खराब भाव है अब देहा कह जाता है इसे तो बच्चो इदेह तो निंदनी है और अगर इस व्यक्टि ने मेरी आत्मा की निंदा की है तो इसके आत्म में और मेरी आत्मा में कोई अंतर नहीं है वै एक ही है तो बुरा क्यूं मान रहे हूँ संत ने समझाया महरशिवी सिष्ट को शटक्षी नो उनके शिष्श्योंने आज कहा तब से महरश इतनी सिधियों के मालिक हो इतनी शब्तियों के मालिक हो तब से क्या प्राप्ट नहीं है आपको आप अपने अलोचकों को शाप क्यों नहीं दे दे इतने निंदा भरे शबद अपमान, जनक शबद आप के लिए परयोग करते हैं उन्हें शाप दे दे नाश हो जाएगा महारश्व विश्षिष्ट समझाते हैं नहीं बंदू तब त्याग इवब भक्ती इसलिए नहीं की जाती कि शत्रों का सत्यानाश किया जाए या मिंदुकों का अलूचकों का सत्यानाश किया जाए तब त्याग भक्ती इसलिए नहीं की जाती उपास्ता साधना इसलिए नहीं की जाती वे तो इसलिए की जाती है कि अग्यानियों के हृदे के अंदर ग्यान का दीपक जला दिया जाए अग्यानियों के हृदे के अंदर ग्यान का दीपक जला दिया जाए और समाने व्यक्तियों के अंदर भक्ति का संचार कर दिया जाए उनके अंदर भगते जागित कर दी जाए मैं इन पर कुरुद होके अपनी की हुई कमाई का सत्यानाश क्यों करूँ ये कमाई बहुत अनमूल है साधना की कमाई, उपासना की कमाई, बहुत भगती कमाई ये तब त्याग की कमाई बहुत अनमूल है मैं इन्हें शाप्टी के तो अपनी बुद्धी के अनुसार संसार है ना देलियो सचनू बड़ा मुश्कल है कहना कि मुख के अंदर कितनी जिवा हैं संसार के हम तो सादत हैं ना सो एक प्रयाप्त है हमें अपने मुख के अंदर अनेक जिवाएं नहीं रखे भगवान राम से किसी ने प्रश्ट कर दिया महराज दो ना सिकाएं दी दो आँखें दो कान इस जिवा एक क्यूं दी है हसके मुश्कला के कहा शुक्र है एक ही दी है अनेक दी ही होती तो ना जाने इस जिवाएं ने क्या कर दिया होता है एक ही प्रयाप्त है जिनको गंदी अद्धे हैं देवियो सुचनू दूसरों के घरों में आग लगानी की इस जिवाएं न जाने कितने घरों को जलाके तो राख कर दिया आप विश्वास नहीं कर सकोगे लिकन ये सकते हैं जिनकी ये आदत है आगे बढ़ते हैं कटू शब्द एक साधक के लिए साथ चुनू जहर समझेगा अपने लिए भी और औरों को भी वै एक जहर का शीतिका लगाता है जिनकी वानी में कटता है करवाहट है आप जितना मर्ची रोको निकलता तो वही है जो भीतर है कितना चुपाँगे अंतता वही निकलता है जो आपके भीतर है कड़वे बोलने वालों को विश्यले बोलने वालों को यह समझ देना चाहिए कि अंदर विश भरा पड़ा है अंदर कट भरी पड़ी है आज स्वामजी महराज ने जो शब्द लिखे हैं सदा समर्णिय कभी ना भूजियेगा घाओ तीर तलवार के पुराते हैं ततकाओ स्वामजी महराज के शब्द देखो कितने अनुभवी शब्द है तीर के तलवार के खाओ पुराते हैं ततकाओ थोड़ी देर के बाद भर जाते हैं लेकन वान का तीर वानी का तो तीर है ऐसा घाओ देखे जाता है पीडा दे समकाओ स्वामजी महराज ने कहा घाओ तो दिखाई नहीं देता पीडा भी दिखाई नहीं देती लेकन उसका अनुभव कभी नहीं जाता इस कटता से सादक चरूफ बचना चाहिए आज चर्चा शुरू करते हैं कल जारी रखे इस चर्चा को बड़ा गहरा रोग अपने अंदर और पड़ी गहरी मार करता है दूसरे के अंदर जाती पेश्चानी महला की बात करते हैं दूसरे के अंदर दूसरे के अंदर जाता हैं तो उसे लगता है कि जल है, लेकन जल है नहीं, समान धरते हैं, आगे चलके देखता है, तो उसे दिखाई देता है कि भूमी है लेकन है जल, दुरियोधन आ गए है, अमंतरित है, आ गए है, आपको इसा बातों का पता है, शिर्फ यार दिला रहा हूँ आपको, चलते चलते आगे बढ़ते जा रहे हैं जहां जल नहीं था धर्दी ही थी अपने कप्रे थोड़े से उपर उठा लिये उन्हें जल दिखाई दिया आगे जाके ऐसा ही विप्रीत दिखाई दिया जहां जल था वहां कपड़े उठाए नहीं तो भी दुरूपती और भी दो डुशी इस दुरूपती को देखके इतना ही कहना अखर है तो अंधे की उलादीना बस अब आप सौरी कहो अब आप अपने शब्द वापस लो अब आप शमा मांगो जो घाओ आपने कर दिया समान व्यक्ति तो हसकर दुर्योदन जैसा व्यक्ति तो उसे कभी भूल नहीं पाएगा और उसने भूला नहीं वहीं पर मन में ठान ली महभारत का युद्ध होके रहेगा एक मामूली सी बात ही है ना सादक को तो ऐसा नहीं होना चाहिए लेकर दुर्योदन सादक नहीं है दुर्योदन सादक होता तो ये नुबत शायद ना आती है फिर क्या हो गया गलत तो नहीं कहा उसने दुर्प्ति ने भीम ने गलत नहीं कहा बाप है अन्दा एक लिए इस सब बातें कहने की तो नहीं होती और कहनी भी चाहिए तो बड़े ढंग से कहनी होती है बे ढंगी तो नहीं कहनी चाहिए तो अटक्षन समय हो गया है कर लिस चर्चा को और आगे जारी रखेंगे धन्यबाद